अगर आप भी ऐसे ही images अपने लिए बनाना चाहते हैं और ऐसे images बना के ना आप अपना Facebook पेज ग्रो करना चाहते हैं, तो बहुत ही easy तरीके से आप ऐसे images अपने लिए create कर सकते हैं अगर आपको English नहीं भी आती है तो कोई problem की बात नहीं है, आप ऐसे images बहुत ही easy तरीके से create कर सकते हैं उसके लिए आपको ना अपने play store में चलना है और यहां search के option में आपको ना type करना है Google Translator और click कर देना है जो Google Translator app सामने आता है उसे आपको ना download कर लेना है मैंने पहले ही download कर ले है इसलिए मुझे update का option आ रहा है तो आप download पर click करके इसके download कर लेंगे उसके वाल आपको ना क्या करना है Translate के option को open करना है Translator को और आपको यहां पर हिंदी में आप बोल सकते हैं या फिर आपकी जो भी भासा है ना तो आप उसमें बोल सकते हैं और आप इसको convert कर सकते हैं English में ठीक है ऐसे image बनाने के लिए मैं यहां पर type करूंगी एक भारती लड़का जो कराब बोत्लों तो हमने यह टाइप कर लिया अब यह हमें डिडिक्ट करके दे रहा है इंग्लिस में ठीक है तो हम अब इसको ना ऐसे भी टाइप कर सकते हैं या फिर हम अपने माइक्रोफोन का यूज कर सकते हैं यह आइकान बना हुआ है इसमें अपने आवाज में बोल देंगे तो यह आटोमेंटिक टाइप करकी हमें दे देगा तो अब हमने वह टाइप करके दिया है हिंदी को इंग्लिस में तो हम उसको कंपय कर लेंगे हमने कर लिया है और अब हम problem browser में चलेंगे इसके बाद हम यहाँ पर search के option में टाइप करेंगे being image creator और click कर देंगे जो सबसे पहली website आती है में उसे open करना है अब हमने जो translate किये हुए सब्द थे उनको copy किया है यहाँ तो long press करके paste करेंगे उसके गाद अब create पे click कर देंगे कुछ ही seconds में यह हमें images हमारे prompt के according दे देगी जो हमने अभी लिखे हैं तो जब तक हमें images generate करके दे रही है तक आप मारी वोडियो को like करें और चैनल को subscribe करके भी like को press कर लें तो इसने हमें न ऐसे image generate करके दी हैं तो इनको डाम रोट कर लेते हैं अगर हम किसी जानवर के साथ अपने यह images generate करना चाहते हैं न तो इसमें हम लिख देंगे टाइगर और क्लिक कर देंगे यह मैं फिर वैसे images generate करके दे देगी टाइगर बनाते हुए लड़के के साथ image इसने हमें न ऐसे images generate करके दे दी हैं तुम देख लेते हैं सभी images को ऐसे ही न आप अपने लिए images download कर लेंगे बना लेंगे create कर सकते हैं बहुत ही easy तरीके से तो इसमें आपको English आने की कोई आविश्वत्ता नहीं है Google टांसलेटर से जो ऐसी आपको images चाहिए आप वैसा प्रांट खुद से तयार कर सकते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही आई होग कि आपको ये वीडियो से कुछ सीखनी को मिला होगा तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नए वीडियो में नए प्रांट के साथ तक के लिए धन्यवाद